झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन खूंटी से वापस लौट रहे हैं। फिलहाल जो अभी अपडेट आई है, अपने विधायकों के साथ वॉल्वो में वो पहुंचे थे, जहां पर रिजॉर्ट में विधायकों की मौजूदगी है, लेकिन फिलहाल मुख्यमंत्री वापस लौट रहे हैं। झारखंड में सियासी हलचल और तेज हो गई है। रांची से खूंटी पहुंचे हैं हेमंत सोरेन। फिलहाल ये बड़ी अपडेट आपको हम बता रहे हैं और अपने तमाम विधायकों के साथ इससे पहले उन्हें रिजॉर्ट तक वो छोड़कर आए, ये बड़ी जानकारी इस वक्त मिली है। लेकिन अभी खूंटी से वापस लौटे हैं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। ये बड़ी जानकारी, रांची से खूंटी पहुंचे हैं यूपीए के विधायक, विधायकों के साथ पहुंचे थे सीएम सोरेन और अब वो वापस लौट रहे हैं। तो आपको बता दें कि खूंटी लेकर वो अपने तमाम विधायकों को पहुंचे थे, रिजॉर्ट में विधायकों को ठहराकर बिठाकर यानी सारे इंतजामात कर कर अब वो वापस रांची लौट रहे हैं। ये पहले भी हमने आपको बताया था कि वॉल्वो बस बुक कर दी गई थी, 3 बसों को बुक कर दिया गया था। क्यों? क्योंकि इससे पहले जब
क्या आप मधुमक्खी की खेती करके हर साल 1 करोड़ कमाना चाहते हो? हर साल मधुमक्खी की खेती करके 4 करोड़ कमाने वाले आपको सिखाएंगे। फिर क्यों देरी? फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करें।
छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल झारखंड आते हैं, तमाम जो उठापटक इस वक्त चल रही है झारखंड की सियासत में, बघेल को ये जिम्मेदारी दी गई। उसके बाद से ये तय था कि हो सकता है कि तमाम जो विधायक हैं वो छत्तीसगढ़ जाएं, छत्तीसगढ़ के किसी जिले में या राजधानी रायपुर में भी जा सकते हैं, लेकिन फिलहाल ऐसा नहीं। खूंटी क्योंकि बहुत पास ही रांची के, वहीं पर 1 से 1.5 घंटे की दूरी तय करके अपने तमाम विधायकों को वॉल्वो में भरकर मुख्यमंत्री सोरेन लेकर जाते हैं, रिजॉर्ट में ठहरा के अब वो वापस रांची लौट रहे हैं। और ये तस्वीरें भी आ चुकी हैं रिजॉर्ट की, आप देखिए तस्वीरें। हालांकि इससे पहले भी बस में अपने विधायकों के साथ जो तस्वीर है मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ट्वीट की थी, लेकिन फिलहाल ये इस वक्त की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। रवि त्रिपाठी की स्पेशल रिपोर्ट देखिए इसी पर अभी।
hemant soren आपको तस्वीर में दिखाई देंगे। देखिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन है तस्वीरों में, उनके साथ तमाम विधायक हैं। तो ये डुमरगढ़ी गेस्ट हाउस है, देखिए, और सीटी बजा गई है। देखिए <laughs> हेमंत सोरेन सीटी बजा रहे हैं, लोग उनको कहीं ना कहीं स्वागत कर रहे हैं। ये सारे लोग विधायक हैं, ये तमाम विधायक हैं जो आए हुए हैं और कांग्रेस के अध्यक्ष भी हैं। देखिए कांग्रेस के अध्यक्ष राजेश ठाकुर आपको दिखाई दे रहे हैं, हेमंत सोरेन यहाँ दिखाई दे रहे हैं और ये विधायक हैं। ये सारे लोग यहाँ आए हैं और यहाँ से जो जहाँ कहाँ जाने की तैयारी आगे भी पता नहीं, लेकिन फिलहाल आपको तस्वीर दिखाना चाहेंगे कि हेमंत सोरेन तस्वीरों में आपको दिखाई दे रहे हैं। और ये तस्वीर है डुमरगढ़ी का, डुमरगढ़ी गेस्ट हाउस है जहाँ लाया गया। इसके पीछे डैम है, लतरातू डैम है, लतरातू डैम के आसपास इनको लाया गया है। आप बताइए हेमंत जी, आपकी क्या स्थिति है? सब ठीक है ना?
विक्ट्री है साइन। देखिए ये हेमंत सोरेन है और राजेश ठाकुर है, वहाँ कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, वो भी दिखाई दे रहे हैं। राजेश जी सब कंट्रोल में है। <laughs> तो ये देखिए तस्वीर जो देखने को मिल रहा है और यहीं पे सबको लाया गया है, विधायकों को सबको यहाँ सुरक्षित रखा गया है और यहाँ से अब आगे भी शायद कहीं ले जाने की तैयारी होगी, लेकिन फिलहाल ये लतरातू डैम है राइट साइड में और ये डुमरगढ़ी एक तरह से कहा जाए एक छोटा सा गेस्ट हाउस है जहाँ पे सभी विधायकों को रोका गया है। सारी बसें यहीं रोकी गई हैं और यहाँ से थोड़ी देर में इनको यहाँ से आगे ले जाया जा सकता है। कैमरामैन कुलदीप के साथ रवि त्रिपाठी, जी मीडिया, डुमरगढ़ी, खूंटी, रांची।
तो अब आप देखिए तस्वीर और इसमें बताते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की किस तरह से उन्हें अपनी सरकार पर कोई खतरा नहीं है। हालांकि जो मूवमेंट हुआ है, रिजॉर्ट पॉलिटिक्स एक बार फिर से देखने को मिली है। और ये तस्वीरें अच्छा इसी बीच जो आई है, ये जो खूंटी से वापस रायपुर लौट रहे हैं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, ये उसकी तस्वीर है। हम आपको बता दें, विधायक जो वॉल्वो बसेस में गए थे उन्हें रिजॉर्ट में ठहराकर जानकारी अभी ये आई है कि वापस लौट रहे हैं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, क्योंकि अब ये कहा गया कि न केवल उनकी कुर्सी के लिए बल्कि उनकी सरकार के लिए जो खतरे की घंटी बजी है, यही कारण है कि रिजॉर्ट पॉलिटिक्स आपको झारखंड में देखने को मिली। और उससे पहले आपको ये भी बता दें कि आज महागठबंधन के विधायकों की बैठक मुख्यमंत्री के आवास पर होती है, जिसके बाद ये फैसला लिया जाता है और उनसे कहा जाता है कि यहीं से उनकी रवानगी हो जाएगी। यानी ये सब कुछ पहले से तय था, ऐसा नहीं है कि बैठक के बाद तुरंत तुरंत ये फैसला लिया गया। बैठक के से पहले ही ये तमाम बातें तय हो चुकी थी। रवि त्रिपाठी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रवि, आप कहां पर हैं? क्या जानकारी मिली? आप काफिले के साथ हैं इस वक्त? जो भी अपडेट है पहले वो बताइए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, लतरातू डैम से जो विधायक हैं मुख्यमंत्री के साथ निकल चुके हैं और ये देखिए गाड़ियों का काफिला, ये तस्वीर दिखाना चाहूंगा, ये काफिला है और वो गाड़ी है, बस है जिसमें विधायक बैठे हुए हैं। आपको तस्वीर में, चूंकि हमारी गाड़ी पीछे है तो पूरी तस्वीर दिखाऊंगा। ये लंबा चौड़ा काफिला है, विधायकों की गाड़ी है और एक बस में एक मैसेज दिया गया है कि एक ही बस में सवार होकर सारे विधायक जा रहे हैं, मुख्यमंत्री उसमें है और बीच बीच में मुख्यमंत्री रुकते हैं, लोगों से मिलते हैं, लोगों को कहीं ना कहीं कई जगह चिप्स बांट रहे हैं, कई जगह बिस्किट बांट रहे हैं। मैं कैमरामैन से चाहूंगा कि थोड़ा जल्दी आएंगे तो आप तस्वीर देख सकते हैं जिसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन लगता है कि गाड़ी से उतरे हैं, गाड़ी से उतर कर कुछ लोगों से मिल रहे हैं। ये तस्वीर है, देखिए आप, ये आगे हेमंत सोरेन गाड़ी से उतर गए हैं और उतर कर लोगों से मिल रहे हैं। तो ये शायद बस में फिर से बैठ गए हैं। ये गाड़ी है, देखिए इसमें हेमंत सोरेन बैठे हुए हैं मुख्यमंत्री और यहाँ से निकल के जा रहे हैं। ये तस्वीर है जो तस्वीर दिखाना चाहेंगे, लोगों से मिले हैं, किसी को चिप्स दे रहे हैं, किसी को कुछ और दे रहे हैं। तो ये यही बस है, ये बस है जिसमें हेमंत सोरेन है। तस्वीर देखिए, आगे चल के दिखाऊंगा इस गाड़ी की तस्वीर जिसमें आपको मुख्यमंत्री दिखाई देंगे।
बिल्कुल, ये तस्वीर देखिए, ये हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री, ये हेमंत सोरेन है मुख्यमंत्री हैं, जो सामने आपको दिख रहे हैं दीपिका पांडे जो विधायक हैं वो दिख रही हैं। तो ये तस्वीर है जो विधायक निकल कर यहाँ से रांची जा रहे हैं, सब हाथ हिला रहे हैं, हेमंत जी, हेमंत जी, हेमंत जी, हाथ। ये देखिए हेमंत सोरेन है जो हाथों तस्वीर में आपको दिखाई दे रहे हैं जाते हुए, और ये गाड़ी निकल पड़ी है, गाड़ी निकल के जा रही है रांची की तरफ।
जी
तमाम विधायक हैं, देखिए तस्वीरों में दिखाना चाहेंगे, सारे विधायक इस गाड़ी में ही सवार हैं, दूसरी गाड़ी में सामान है।
रवि, लेकिन जानकारी तो ये थी कि रिजॉर्ट में ठहराकर मुख्यमंत्री लौट रहे हैं, तो सारे विधायक इनके साथ हैं। मैं चाहती हूँ जो कंफ्यूजन है इसको आप क्लियर कर दीजिए कि रांची सभी विधायक वापस जा रहे हैं क्या?
बिल्कुल बिल्कुल, सारे विधायक रांची वापस जा रहे हैं बसों से, उनका सामान भी वापस जा रहा है। कहीं ना कहीं एक रिलैक्स करने की बात थी, लोगों को कंफर्ट देने की विधायकों की बात थी, और एक मैसेज देने की बात है कि सारे विधायक हमारे साथ हैं, हम जहां जाएंगे वहां हमारे साथ विधायक जाएंगे। देखिए तीसरी बस है जिसमें सामान भी है और कुछ बसंत सोरेन जो उनके भाई हैं वो इस गाड़ी में सवार हैं, और ये बस इसमें सोने की व्यवस्था भी है। ये ऐसी बस है कि अगर लंबा सफर करना हो तो इसमें सो भी सकते हैं, और गाड़ियाँ भी सारे जो विधायक हैं चाहे मंत्री हैं उनकी गाड़ियां भी साथ में लाइन में लगी।
जी।
देखिए एक लंबा काफिला है, जो सिक्योरिटी का गाड़ी है, जो काफिला है वो भी जा रहा है। तो ये एक मैसेज था, चूंकि एक बात की जा रही थी कि विधायक नहीं है उनके साथ, तो ऐसी स्थिति में विधायक हमारे साथ इंटैक्ट हैं और हम खुश हैं। मतलब जो फोटो आपने देखा होगा नौका विहार करते हुए, जिसमें महिला विधायकों के साथ उनके जो कांग्रेस के अध्यक्ष भी उनके साथ मौजूद हैं, तो एक मैसेज है कि हम कंफर्ट में, हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम तो घूमने फिरने में लगे हैं, आपको जो करना है फैसला कीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
जी,
ये एक मैसेज है जो आमतौर पे नेता देता है, वही हेमंत सोरेन ने मैसेज दिया है। हो सकता है पार्टी में बातचीत करके हुआ हो, विधायकों को लगातार कल लंच कराया, फिर डिनर।
लेकिन देखते ही देखते पिक्चर बदल भी जाती है। आपने इससे पहले दूसरे राज्यों का उदाहरण दिया था ना रवि, हमने भी देखा है। लेकिन फिलहाल क्योंकि इससे एक बात तो साफ है, जो जिस तरह से आज ही शक्ति प्रदर्शन ही होगा, एकजुटता का प्रदर्शन करने की कोशिश की गई है मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की तरफ से, लेकिन इसमें सवाल यह भी उठता है कि जहां तक बात उनकी कुर्सी की आ रही थी, उनकी विधायकी की आ रही थी, अब बात उनकी सरकार को लेकर भी है। और क्योंकि जो रिजॉर्ट पॉलिटिक्स की शुरुआत अब झारखंड में हुई है, क्या ये यहीं तक थम जाएगा? अभी उनको लेकर, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को लेकर भी फैसला आना बाकी है, तो अभी ये भी देखना होगा। लेकिन इससे पहले ये जो एकजुटता दिखाने की कोशिश की गई है, क्या वाकई ही अब ये एकजुट पूरा खेमा सोरेन का रहेगा या नहीं, ये भी अपने आप में बड़ा सवाल है।
क्या आप मधुमक्खी की खेती करके हर साल 1 करोड़ कमाना चाहते हो? हर साल मधुमक्खी की खेती करके 4 करोड़ कमाने वाले आपको सिखाएंगे, फिर क्यों देरी? फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करें।